नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम Radio Wave के बारे में जानेंगे और इसे समझेंगे कि ये क्या है और ये कैसे काम करता है। इससे पहले हम और एक चीज़ आपको बता दें कि जैसे इस समय अर्थ की फ्रिक्वेंसी चेंज हुई है, यानी जो ग्रेविटी है इसमें चेंजिंग आई है हमारे पृथ्वी अर्थ की। और कुछ और भी नई चीज़ें हैं, जैसे एक और आपको बताते हैं कि जैसे आप ऊपर की तरफ ऐसे आँख करेंगे अपने आँखों को, और आप सुबह या शाम के समय अगर स्पेस में भी देखेंगे या अपने कमरे में जहाँ पे लो लाइट है वहाँ पे अगर ऐसे आँख करके और अपने आँख को ऐसे ऐसे इधर या इधर घुमाते हैं, और घुमाते समय ध्यान दें कि ये जो फिनोमेना मतलब कुछ चीज़ें दिख रही है वो क्या है, कुछ ब्लैक धब्बे की तरह और कुछ जैसे हमारा डीएनए होता है कि ऐसे मतलब ऐसे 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 जुड़ा रहेगा। कुछ अभी आकार क्लियर नहीं है, क्लियर होके हम बताते हैं, फिर ऐसे करके, फिर ऐसे करके, फिर ऐसे करके, ये इस टाइप का। और ये कांस्टेंट नहीं रहता है, जब आप आंख ऐसे करेंगे तो इधर हो जाएगा, उधर हो जाएगा, और ये बहुत सारे जो है डॉट दिखेंगे। इस समय आप देखेंगे, जो लोग इस पे केयर नहीं किए होंगे, केयर करके देखना या तुरंत आप कर सकते हैं। अपने आँख को ऐसे करें और इधर या इधर घुमाएं, और घुमाते समय आप इस पे केवल लाइट पे ध्यान दें। लाइट मतलब आँख की रोशनी के सामने जो चीज़ें इधर से इधर कुछ चीज़ें हो रही है उसे आप रीड आउट करें कि ये क्या है। फिर हम आपको नेक्स्ट बताएंगे। इसमें आज के वीडियो में हम ये समझेंगे कि Radio Wave क्या है। इस Radio Wave को कुछ इजी तरीके से समझाने का मैं कोशिश करता हूँ आपको, जिससे इसको आपके समझ में आ सके। जैसे हमारा ये पूरा यूनिवर्स जो है एक एनर्जी है। एनर्जी, अब आप पूछेंगे कि एनर्जी क्या है, तो एनर्जी का हम एक्सप्लेन इस कुछ इस तरीके से करते हैं कि जैसे तो पहले एक एग्जांपल लेते हैं कि जैसे एक वायर है जहाँ पे हम फ़ैन को चलाते हैं, जहाँ से इलेक्ट्रिसिटी उसमें जाती है, यानी बिजली हमारी एसी करंट साइन वेव, ठीक है। अगर वायर को देखें तो फिजिकल रूप से तो वायर दिखेगा, लेकिन उसके अंदर जो करंट जा रही है, जो वोल्टेज मतलब ट्रांसफ़र हो रहे हैं, वो चीज़ें नहीं दिखेगी, ठीक है। वो क्यों नहीं दिखता है, ठीक है, उसे महसूस कर सकते हैं जब हमको झटका लगता है या फैन चलता है, तो उसी एनर्जी के आप लेवल को सोचें और समझें तो उसी तरीके से आपको ये बहुत क्लियर समझ में आएगा। कैसे, जैसे पूरा यूनिवर्स एक एनर्जी है और वो वाइब्रेट, वाइब्रेट मतलब कंपन, और जहाँ भी एनर्जी कंपन होता है तो उसमें कोई भी कुछ भी अगर उसमें मतलब ओसिलेट होता है तो वो एक फ्रिक्वेंसी जनरेट होती है। और फ्रिक्वेंसी क्या होता है? फ्रिक्वेंसी वो बार बार एक उसका फिक्स फ्रिक्वेंसी होता है, एक होता है कि अलग अलग फ्रिक्वेंसी होता है। तो ये इसी सब सारी चीज़ों को हम समझेंगे कि Radio Wave जो है हमारा, वेव मतलब होता है तरंग हिंदी में, और रेडियो एक माध्यम है जहाँ पे हम अपने वॉइस या वीडियो को जो ट्रांसमिट कर सकते हैं एक जगह से दूसरे जगह। अब ये कैसे है? ये ऐसा नहीं कि ये किसी ने बनाया है, ये सिस्टम हमारे यूनिवर्स का ऑटोमेशन सिस्टम है और इस सिस्टम में ये चीज़ें जाना गया है। और जब से इसकी जानकारी हुई है Radio Wave के बारे में, तब से हमारे जो है टेक्नोलॉजी कहाँ से कहाँ पहुँच गए हैं। जैसे कि Radio Wave को आप अगर देखें तो इसका यूज कहाँ कहाँ होता है, तो रेडियो एंड टेलीविज़न ब्रॉडकास्टिंग के लिए होता है। रेडियो में जैसे हम कई जगह रेडियो स्टेशन होते थे जहाँ से वॉइस सिर्फ आती थी, और जब टेलीविज़न बना तो इसमें वॉइस और जो है वीडियो यानी चित्र और जो है आवाज़ दोनों को इकट्ठा करके ये ब्रॉडकास्ट किया गया। तो इसकी ट्रांसमिटिंग और रिसीविंग ये भी जो है Radio Wave के द्वारा ही संभव हो पाया। अब इस समय हर जगह पे वाईफाई मतलब यूज किए जा रहे हैं घर में। वाईफाई भी जो है एक Radio Wave के जो माध्यम से, यानी एक कैरियर समझिए कि जहाँ पे कैरियर मतलब होता है कि जिस पे किसी चीज़ को रख के उसमें कहीं से ट्रांसमिट या रिसीविंग किया जाए, तो ये एक माध्यम का काम करता है। अभी हम और क्लियर करेंगे, फिर जो मुझे थोड़ा थोड़ा समझ समझाने का जो आया है आइडिया, वो चीज़ें आपको हम बताते हैं। इसमें देखिए वाईफाई का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है वायरलेस फाइडिलिटी। अभी ये वायरलेस और फाइडिलिटी, तो ये हो गया इसका वायरलेस फाइडिलिटी, ये सिस्टम हो गया, और ये वाईफाई का संकेत है। ये संकेत भी वाइब्रेशन का बता रहा है, ठीक है, ये जो संकेत है। अब तीसरा हो गया ब्लूटूथ, जो अक्सर मोबाइल में यूज करते हैं और मोबाइल के लिए ये भी यूज यूज में आता है वाईफाई सिस्टम। अब चौथा हो गया satellite application including GPS system. GPS जैसे आप देखते हैं कि जीपीएस से आज सब कुछ मालूम हो जाता है, जैसे हमारा ओला हुआ, उबर हुआ, और ये जो ऑटो पायलट ड्राइव सिस्टम बने हैं और ऑटोमेटिक ड्राइवर कार, तो ये बिना जो ड्राइवर के जो ड्राइव हो सिस्टम हो रहे हैं, ये टोटल जीपीएस सिस्टम और कुछ सेंसर के द्वारा इस चीज़ को जो है बैलेंस करके हमारे रोड पे और हर जगह पे जो है इसको चलाया जा रहा है। ऐसे ड्रोन टेक्नोलॉजी है, ड्रोन में आपको जीपीएस के द्वारा बहुत कुछ सारी चीज़ें उसमें भी देखने को मिलेगा। तो ऐसे इसके बहुत अगर अंदर तक जाएंगे तो बहुत कुछ चीज़ें समझने को मिलेगा, इसलिए हमने जो है Radio Wave के टॉपिक को स्टार्ट किया है। अब ये पांचवा आ जाता है रडार।
रडार आप देखते होंगे, हवाई जहाज़, एरोप्लेन जो हमारे उड़ते हैं, वहाँ पे देखिए जहाँ पे एयरपोर्ट होता है वहाँ पे रडार लगे होते हैं और भी कई जगह बॉर्डर पे भी रडार होते हैं। रडार से क्या होती है, उस radiofrequency जहाँ पे उस एरिया को कवर करता है ये, और उस एरिया को कवर करके एक अपना फ्रिक्वेंसी जनरेट करता है। उस फ्रिक्वेंसी के अंदर अगर कोई अदर फ्रिक्वेंसी इंटर करती है तो ये तुरंत वहाँ से सिग्नल भेज देता है और उसी के हिसाब से जिस हिसाब से वहाँ का सिस्टम एक्शन कर, करने के लिए डिज़ाइन किया हो, ये उसी हिसाब से अपना एक्शन करता है। जैसे इस समय इजराइल और कई जगह पे आप सुने होंगे कि जहाँ पे उसने एक अपना पूरे देश का जो सिस्टम बना के रखा है फ्रिक्वेंसी कि उसके अंदर कोई भी वैसे चीज़ें जो है इंटर ना करे अदर फ्रिक्वेंसी। और ये छठवां है सेलुलर वॉइस एंड डेटा, ठीक है। अब ये जो छह सिस्टम हमने बताया है, जो अभी हमको जिसके बारे में मालूम है उसके मतलब उसी के बारे में बता रहे हैं। ये चीज़ें Radio Wave के द्वारा ही होती है। अब आ जाता है कि अपना हमारा अगर देखें तो वाईफाई सिस्टम जो है, हम भी जो है एक फ्रिक्वेंसी हैं, ठीक है। अगर आप फिजिकल रूप से देखेंगे, जैसे हमारा हार्डवेयर हुआ तो हार्डवेयर वाइज सब लोग एक जैसे दिखेंगे, लेकिन उनके इंटरनल की फ्रिक्वेंसी जो है डिफरेंस होती है ज़्यादा सभी लोगों का, ठीक है। किसी किसी की फ्रिक्वेंसी किसी से मैच होती है, किसी किसी चीज़ की फ्रिक्वेंसी किसी से मैच नहीं होती है, ठीक है। ये सब अलग एक वो है, इसलिए बता रहे हैं कि सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण हमारा जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है टॉपिक यही है होना चाहिए कि हमको अपने बारे में जानना चाहिए, क्योंकि पुराने चीज़ों को सीखने और जानने के लिए हमको अदर की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन अगर नए चीज़ों को लिए जानना है तो हमको इंटरनल अपने आप ये चीज़ें होती है। अब अपने आप क्या है, हम अपने आप को समझते हैं कि जैसे अपने आप में होता है कि हमारा देखिए ब्लड क्या है, अपने आप सांस है, अपने आप चल रहा है, ठीक है। अब जैसे यहाँ पर हम देखते हैं सेमीकंडक्टर, सेमीकंडक्टर क्या है, सेमीकंडक्टर को हिंदी में बोलते हैं अर्धचालक। अर्ध मतलब आधा हुआ, चालक मतलब ड्राइवर हुआ। जैसे एक एग्जांपल लेते हैं हम, जैसे अभी हमारे गीता का अगर उदाहरण लेंगे तो गीता में देखिए श्री कृष्ण भगवान जो गीता कहे थे तो उसका एग्जाम्पल दिया जाता है। तो उसके बारे में अगर आप, आप इसे गहरे में जाएंगे तो आप देखेंगे कि एक संजय नाम का एक इंसान था जो इस चीज़ को बताया था, और कहाँ जो दृष्टिहीन थे यानी देख नहीं सकते थे लेकिन सुन सकते थे, तो उनको संजय ने सुनाया था। और संजय जो टेक्नोलॉजी यूज किए वो टेक्नोलॉजी क्या था, वो टेलीपैथिक थी।
अब टेलीपैथी कैसे हुई, इसी चीज़ को आप बहुत गहरे में समझेंगे तो कोई भी फ्रिक्वेंसी इस यूनिवर्स में हर चीज़ एक फ्रिक्वेंसी है, उस फ्रिक्वेंसी से सिंक होना, सिंक होना, जुड़ना, सिंक्रोनाइजिंग करके आप अपने अंदर उसे रिसीव कर सकते हैं और रिसीव करके फिर ट्रांसमिट कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें जो है हमको अपने इंटरनल सिस्टम के द्वारा ये चीज़ें होती है। तो हमारे अंदर कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि जिसे हम एक्टिवेट करें तो इस चीज़ को बहुत आसानी से सारी चीज़ों को कर सकते हैं। ये हम कहाँ से समझें, कहाँ से जाने हैं, ये हम आपको बता दें कि मैंने सीखने के लिए अदर जगह पे कहीं भी प्रयास नहीं किया है। मुझे अगर आया है तो मुझे थोड़ा बहुत अलग से सहारा लेने की ज़रूरत पड़ी है, बाकी मैं खुद ही इंटरनल अपने आप इसको सीखा हूँ और सीख रहा हूँ, जो आप लोगों को बता बता पा रहा हूँ। आज पाँच साल पहले भी पैनल के बारे में हमने देखा था, समझा था, आप वीडियो जाकर देख सकते हैं कि उस समय हम ठीक से बोल भी नहीं पाते थे, तब भी हम पैनल के बारे में खुद समझ के इस चीज़ को आपको बताए थे, जो कि पहली बार हम हमको आया था। और ऐसे ऐसे बहुत सारी चीज़ें हम वीडियो में देखेंगे आप, वो सारी चीज़ें हमको कहाँ से आई, क्योंकि किसी के द्वारा कोई डिवाइसेस या प्रोडक्ट बनाया जाता है वो बताने तो आता नहीं है, लेकिन हम कैसे जान जाते हैं कि ये प्रॉब्लम यहाँ पे है, ये काम ऐसे करता है। तो इसी चीज़ से हमको बहुत सारे सहारे मिले कि जैसे जैसे हमको इंटरनल अपने आप आया है, तो इस चीज़ को आपके सामने एक एग्जाम्पल जो जीता जागता आपके सामने है कि जो प्रूफ के तौर पे हम कहीं भी बता भी सकते हैं, आपको समझा भी सकते हैं इस चीज़ को कि कैसे इंटरनल ये सारी चीज़ें आती हैं और कैसे हमको जाना जाता है। क्योंकि सबसे ज़्यादा अगर कुछ चीज़ें कुछ चीज़ों के बारे में जानना ज़रूरी है तो सबसे ज़्यादा यही ज़रूरी है आज के समय में। और ए आई सिस्टम क्या है, ए आई सिस्टम इस समय जो भी जनरेट हो रहे हैं इसमें ये काफ़ी हेल्प करेगा समझने के लिए, क्योंकि जो भी डेटा उसमें पास्ट डेटा डालकर या सॉफ्टवेयर से जो चीज़ें बनाया जाता है वो एक फिक्स होता है, लेकिन हमारा क्या है अनलिमिटेड, ये अनलिमिटेड है, पूरे स्पेस में कनेक्टिंग है, ठीक है। इसका कोई लिमिट नहीं है कि इतना सॉफ्टवेयर डालने के बाद फिर ये यहीं पे एंड है, इसके बाद भी, इसके बाद भी, इसके बाद भी ये अनलिमिटेड जुड़ा हुआ हम लोगों का जो फ्रिक्वेंसी है वो जुड़ा हुआ है, ठीक है, स्पेस से। तो इसके बारे में समझने के लिए हमको बहुत ये ज़रूरी है। आजकल देखिए फ्रिक्वेंसी की बात होती है, वाइब्रेशन की बात होती है, बहुत सारे लोग सिर्फ जो इन्फॉर्मेशन के रूप में जानते हैं उस चीज़ को बताते हैं। और हमने देखे, हम हम जो इस फील्ड में अपना टाइम गुजारे हैं पच्चीस साल छब्बीस साल, जो इसमें हमने बहुत गहरे में इस चीज़ को देखा है, समझा है।
तब हम आपको इसके अपने एक्सपीरियंस अनुभव को इसके साथ जोड़ के हम आपको बताने का जो प्रयास करते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you दोस्तों, और देखते रहिए। और देखिए, इस चीज़ को हम इसलिए बता रहे हैं कि कुछ चीज़ें हैं विजिबल हैं, कुछ चीज़ें हैं इंडिविजुअल हैं। तो ये दृश्य और अदृश्य के रूप में अगर आप देखेंगे, समझेंगे, जानेंगे, इसे महसूस करेंगे तो बहुत कुछ चीज़ें आपको नॉलेज में आएंगी, ठीक है। तो ये जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये डार्क एनर्जी जो है, डार्क एनर्जी हमको दिखती नहीं, और डार्क एनर्जी में सारे फंडामेंटल उसी पे बेस पे हैं टिके। आप एक रिमोट से देखो, सिग्नल देते हैं आप टीवी पे या आपके मोबाइल पे जो भी सिग्नल आ रहे हैं, तो अगर मोबाइल में देखेंगे आपको दिखता थोड़ा है, वो डार्क एनर्जी में सिग्नल तो आ ही रहे हैं, लेकिन दिखता क्यों नहीं है कि सिग्नल का रूपरेखा कैसा है, ठीक है, उसके ग्राफ कैसे हैं। लेकिन उसे फिर डीएसओ पे आप देख सकते हैं, जब उसके इंटरनल रिसीविंग पे जाएं, उसके एंटीना रिसीविंग जहां हमारा स्टेज होता है मोबाइल में, वहाँ पे जाकर वो देख सकते हैं इस समय नेटवर्क का ग्राफ कैसा है। और वैसे क्यों नहीं देख पाते, इंस्ट्रूमेंट के ज़रिए हम देख पाते हैं। तो ऐसे सारी चीज़ें बहुत डार्क एनर्जी हैं जो हमको दिखता नहीं है, लेकिन आपके ना देखने की वजह से ऐसा नहीं कि वो चीज़ें नहीं हैं। तो ये हमको बहुत इस चीज़ पे काम करना है और देखना है, समझना है, जानना है, तब हम स्वयं के बारे में और भी विशेष जान पाएंगे कि हमसे अच्छा इंस्ट्रूमेंट दुनिया में कोई है ही नहीं है, क्योंकि ये जो बनाया है एक कुदरत ने बनाया है और सबको अलग-अलग बनाया है, अलग-अलग चीज़ों के लिए डिज़ाइन किया है। ये मिक्सिंग करके हम गड़बड़ कर देते हैं, यही प्रॉब्लम है।